नमो नमाहा विद्यार्थियों आज की पठनिय विशे है शोपन वास्व धत्तम का प्रत्मंग जो की पुर्वो कक्षा में मंगला चरण के अध्यन के पस्चाथ हम आगे बढ़ेंगे शुत्रदार जो की नाटक की कथावस्तु का सुत्रक के रुप में उपस्थापन करने हुए मंच पर उपस्थित होता है और नान्दी के प्रस्चाथ मंगला चरण का विधान करता है करते हुए वो सुत्रदार कहता है एबम मार्य मिश्रान भिज्ञाप यामी करता इस प्रकार आप स्रीमानों से जो सहुर्दे सामाजीक दर्शक दिर्गा में वैठे हुए हैं आप सभी को मैं कुछ बताना चाहता हूँ मैं कुछ बताना चाहता हूँ और इतना कहके फिर तुरंत शुत्रदार कहते हैं यह क्या हो रहा है कि जब मैं कुछ बोलने के लिए कुछ बताने के लिए व्यस्त हूँ व्याकुलित हूँ कुछ उस कारे में तकपर हूँ मैं संगलगन हूँ तब कुछ आवाद सी सुनाई दे रही हैं अंग पस्यान में ठीके मैं देखता हूँ मैं इसके लिए इसका अनुसंदान करता हूँ कि क्यों ऐसी आवाज आ रही क्या समस्या है तो इस प्रकार सुनता है जब तब नेपत्य से आवाज आती है नेपत्य का अर्थ है बता दूँ आप लोगों को नेपत्य कहते हैं कि परदे के पिछे का भाग जो इसको नेपत्य कहते हैं अर्था परदे के सामने जब परदा हड़ जाता है मंच पर तब जो पात्र दिखाई देते हैं वो मंच पर दिखाई देते हैं और उसका संभिधान किया जाता है उस गटना जात का और उसे केते नेपत्ये उस नेपत्य में आवाज आ रही कि उत्सरता उत्सरता आरिया आहा उत्सरता हटीए हटीए हितो होदे हटीए यह जो हटो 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 आ रहे हटो इस बात को सुनका वो पता लगा लेता है सुत्रधार कि क्या घट रही है क्यों यह सी आवाज आ रही है तब वो कहता है कि भवत तो भिज्या तम ठीक है मुझे पता चल गया मुझे समझ में आ गया है यह कोला हाल यह आवाज क्यों हो रही ह इस प्रकार कुला हलो हो रहा है उस बजह को वो एक प्रस्थुत पद्य के माद्यम से प्रस्थुत करता है कहता है अनुष्टुप चंद है प्रत्यक्चरण में आठ आठ बढ़न होते है और स्लोके सष्टम गुरूगियम सर्वत्त्रा लगु पंचमम दीचतु प्रस्थुत पद्यच्चरण का चठाख्षयर और और पंचमम लगु सर्वत्त्रा पांचव आख्षयर हमेसा लगु होता है और दिचतुष पाद रहष्वम साथमा बन जो है दूसरे और चोथे चरण में रस होता है और सब्तम दिर्गमन नहीं हो और तिसरे और पहले पहले और तिसरे में साथमा अक्षर क्या होता है दिर्ग होता है इसको अनुश्टुक संद कहते हैं संद वीचे देखिए भरते ही धन मगफ़ा राजाश्याः द्रिष्टम धन उत्सार्यटे ऑद्रिश्टम उत्सार्यते सरवढ हद्uinely तपोगन गताह सरवास तपोगन गताह अन्मयः मगद राजश्य कन्यानुगामि भी स्निद्धेही बरत्धेही सरवाह तकोवनगताह जनाह दृष्टमुचालियती मगद राजश्य कन्यानुगामि भी मगद राजश्य राजा मगद राजश्य मगद देश की जो राज़ा है महाराजा दर्सके दर्सक तो उनके भाई है जो राजकुमारे के लेकिन मगद देश की जो राजा है तो दर्सक के जो पिताजी है तो उनके लिए मगद राज मगद राज की जो कन्या है पदमावती उस मगद राज की कन्यानुगामि भी कन्या का अनुगमन करने वाले पद्मावती का अनुशरण करने वाले उस कन्यका के उस पद्मावती के पीछे अनुशरण करने वाले जो उस निगड़ी बृत्य ही उनके जो उस नही उनका ध्याम रखने वाले उनके विश्वा सिनिये बृत्य ही सेवकों के द्वारा स्भी संपोर्न स्भी में आस्रें रहने वाले जन्री समुदा dysでした उस्सार Sovin इनको हटायाए जा रहा है कि मारग देविगनताша को हासिल करने के लिए रास्ते में जो भी लोग हैं तो उनको हटाय जा रहा है ताकि आराम से राज कुमारी का गमन हो सके यह हमारी परंपरा रही है यह हमारा एक प्रोटोकल रहा है कि जब भी कोई बड़े व्यक्ति बड़े प्रसासक उस समय प्रसासक क्या विराजा लोग होते थे और राज जंग होते राज की व्यक्ति होते जब हो जाते हैं तब रास्ते में तो तब यह होती ही कि उनका आनुस को भात को पता लगा लेते हैं को ना सुत्रधार इस प्रकार में पत्य की आवाज के माध्यम से तब वो इस परकार कहते हैं आगे पुनह भटव दोनों सैनिक कहते हैं उत्सरता उत्सरता आर्या हटिये हटिये आर्या हटिये उसके बाद परिप्राजक वेश को परिप्राजक के सन्यासिकी रुप को धारण करने वाले योगंदरायन प्रवेश करते हैं और आवंतिका वेश अधारणी बासवदत्ताच आवंतिका के वेश को धारण करने वाली बासवदत्ता भी प्रवेश करती है तो जब इस प्रकार साहिन के हटाते हैं तो वहां मंच पर दिखाई देते हैं कि परिप्राजक एक सन्यासिकी वेश में योगंदरायन आये हुए हैं और आवंतिका के वेश में एक पसीतवर्त्तु का नाईका जिसका नाम आवंतिका रखा गया है उस वेश में वासवदत्ता भी प्रविस्ट करती हैं तो नों आते हैं डप लान करननदत्त्त्त्त पर्था योगंदरायन थोड़ा सा कान यह आगे करके करनम तक्वा सुनकर यह आवाज आ रही हटो हटो फटो तो करनम करके आगे करके सुनकर कहता है किता है कि यहां भी उत्सार्य जा रहा है कित मिहां पित्सार्य ते कुतह तो इस तक्त्य से वो बड़ा दुखी हो जाता युगंदरायन और जो बास्त भी किता है उसको महा पताते पूरे कहते ही युगंदरायन धीरश्यास्रमसंस्रितास्यवसता स्तुष्टास्यवनिपले पूर्मानारस्यजनास्यवकलवता स्त्रासामूत्पाथ्यति उत्सिक्तो बिनयादपेत पूरुषो बाग्येश्चलेवेश्मितह कोयंभो निवृतं तपो वनमिदं ग्रामी करो त्याग्ययां शार्दूल अविक्रीडित चन्न लक्षन है शूर्यास्वेइर्मसजास्तता सगुरवः शार्दूल अविक्रीडितम् तो यह सूर्य की जो अस्व होते हैं अल्ला कितने होते हैं साथ और सूर्य बारा होते हैं जो बारा ग्रों अक्षर पर अतिपात होता अस्व जो गड़े साथ रेक्षर पर अतिपात होता है इस प्रकार बारा और साथ उनिश वर्न होते हैं, उनिश अक्षर होते हैं, एक चरह में, और मागण सागण, जागण सागण, तागण, उसके पस्चाप गुरू, तो इस पर कार जिस चंद में होते हैं, उसको सादूलों विकड़े चंद कहते हैं, तो यह कह रहे हैं, यह आस्त्रम में इस प्रकार घटना, क्यों घट रही है, यह घटनी नहीं चाहिए, तो लो इसका आर्थ पढ़ने से पहले, पहले चंद भुगया, इसके वा संधी विच्छत हम कर लेते हैं, बल्कलवतह धन्त्रासह बल्कलवतस्त्रासह समत्पाध्यति, सम्धन उत्पाध्यति, बिनयात धन पेत पुरुषह, बिनयात पेत पुरुषह, भाग्यी धन चलेही, धन विश्मितह, भाग्यी चले विश्मितह, कहा दन आयम को यम तपोवनं धन इदम तपोवनं इदम गरामी करोती दन अगया गरामी करोती अगया अनमे धीरस्य बन्नी फलेई तुष्टष्य वसतह बलकलवतह मानारस्य आश्रम संसितष्य जनश्य तरासह समगपाद्य देग भो अयम कहा उत्सिक्ताहा चले ही भाग्यी विश्मिताहा दिने याद पेत पुरुशाहा यह इदम निब्रतम तपूबन माग्यां ग्रामी करोते हैं बले धीर अश्या जो धीर हैं जो गंबीर हैं जो धैरे सली हैं जिनके पास रजो तमगुण का भाव है केवल सक्त गुण संपन निष्ठ तपस तप निरत जिनको कोई लाज लपेट किसी भी प्रकार की काम बासनाय या भोग प्रति आसकती नहीं हो अशे धरिव युक्त जो तपस सिलोग हैं और बनी ही ठले ही तुष्ट अश्या और जो जंगल में उगने वाले जंगल में उटपन होने वाले जंगल में जंगल से ही प्राप्त होने वाले पासुलव युग्ये जो हैं ऐसे फले ही फलों से कंदों से मुलों से तुष्ट अश्या संतुष्ट होने वाले प्रसंदता को प्राप्त करने वाले खुश रहने वाले बसता है और यहां रहने वाले आश्रम में रहने वाले बलकल वता है जो बलकल प्यड की छाल को कपड़े के रुख में बस्तर के रुख में धारण कर अपने जो लज्जा निवारण का कारे को संपन्य करने वाले लोग हैं स्सक्रत एक मानवी सभ्यता का परिचे प्रदान करने वाले ऐसे माना रस्य गो माननी हैं जो मान के अरह है जो संपान के योग्ये हैं ऐसे आस्त्रम संग्सितस्या आस्त्रम को आस्त्रे करके रहने वाले सम उपसरगा श्री तातु से निश्टाक्ता प्रत्य है श्रीता सम्स्पृता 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 पने आस्त्रे करके अच्छी तरह रहने वाले जनस्य तपस्तिलों के त्रासह समुत पात्य थे इनके मन में भी त्रासह भय डर एक प्रकार के उद्वेग पन्न किया जा रहा है संद उपसर का पुरवग उत उपसर का पुरवग पद्धाद उसे यत पत्ते हो पके और आत्मनिपदी में करवाच्चे में किया गया समुत पात्य थे उत्पन्न किया जा रहा है इनकी मन में डर भाव को पईदा किया जा रहा है अयम कहा उत्षिक्ता ऐसा ये कौन उत्षिक्त है ऐसा कौन दृष्ट है अधिने तो अभी दीने तो भडगड़े भाद इस किा हो जाएगा रात हो जाएगा प्र रात के बाराट को कि यह लिए तो चंसलाएं प्रतिष्टा मील जदै कि संपनस्पन न शयरता है काल हो सकता है दुस्तता हो जाए लेकिन इससे इसमित होकर ऐसा कौन है बिनयाद अपेत पुरुसा अपनी बिनम्रता से जो हट गया है निब्रत हो गया है ऐसा कौन पुरुसे है ऐसा कौन कहती है यहीदम जो इस निब्रतम तपवनम एकंत में रहने वाले तपवन को तपवन जे साच्रन कर लो वाला को परिवे से उसकुर्पन कर रहा है जबकि आस्तरह में संस्थ भावें-इसी प्रकार कोई वह नहीं वना चईए संती प्रियव यह मुनी लोग आपकर रहे हैं तो यह हं कि महांको इब हास का जो गंद्रान के माद्दिम से कहने का सहे हमेशा राह है कि यूग यूग से राह है कि सबल का दुर्बल पर आकरां कालिदास नभी यही बात कही है अभी गान शाकुलतल में भाववत नभी उत्तर रामचरित में कही है आधुनी का आचारिय राह रामजी उपाद्दैस कि रचना किये उन्होंने भी बात कही है कि शहरी संस्कृति जो भ्यावत आस्रम की जो संस्कृती पर वैद्ध्ध की सपtenी कर बैद्ध प्रहार किया है उसने और उसको पर्षाम करने के लिए हमेशा करें गातर परह है और जबकी मुनी लोग रिशी लोग जिनकी कारण एक धर्मनाम जो पुरुशार्थ प्रवल होने की बज़े से इसंशार में ग्रह नक्षत्रादी सब कलाय मान है और अपने अपनी जगह में चल रहे हैं दुनिया सही तरह से चल रही है तो उनको परिशान करने कोशिश करें बड़े दुख की बात है और इ आपको ढूखा देता है और एसा गलत करता है और कुछ विरूग होते हैं अपने पत्तिष्ट्रा अपकी कारण मदमतों हो जाते हैं अहम भावबी होजाते और सामान लिलों के वह भर भारी पढ़ते हैं वो यह अत्यंत कराद यह कहने करा से प्रस्तुत अलंक में प्रीकर लंकार हैं कि सभी प्राइबिशेशनों का प्रेव हुआ है और शात्रों बिक्रिशन्द है और कभी का जिवन दर्शन इस प्रकार है विद्यार्थियों आज हम एहीं इसको बिराम देते हैं प्रेक्षान को कल फिर अध्यन करेंगे धन्यवादा